हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस Video में Exicom tele systems IPO के थर्ड डे सब्सक्रिप्शन के बारे में, राइट। तो दोस्तों आज इस आईपीओ का आखिरी दिन था और आखिरी दिन किस तरीके का सब्सक्रिप्शन आया वो आपको बताऊंगा। एक बात ज़रूर है कि सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है, रिटेल कैटेगरी ने जिस तरीके से इस इशू में पैसा लगाया है वो अपने आप में देखिए फिनोमिनल है। तो Video को देखिएगा पूरा क्योंकि हम बात करने वाले हैं इसके बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, Exicom tele systems IPO का आज आखिरी दिन है और आखिरी दिन अब ख़त्म भी हो चुका है। और आखिरी दिन था तो यही देखना था कि सब्सक्रिप्शन कितना निकल के आता है। और आखिरी दिन नो डाउट बढ़िया हुआ है, लेकिन आपको थोड़ी सी ब्रीफ इन्फॉर्मेशन पहले दे देता हूँ। सो फ्रेंड्स याद रखिएगा 135 से 142 का प्राइस बैंड था, बट अगर आपको आईपीओ मिलता है, वो आप खुश नसीब व्यक्ति होते हैं जिसको अलॉटमेंट मिलता है, तो 142 रुपीज़ का एक शेयर मिलेगा। कितने शेयर मिलेंगे? 100 शेयर्स मिलेंगे अकॉर्डिंग टू आपने कौन सी कैटेगरी में लगाया है। अगर आपने एच लगाया तो आपको ज़्यादा शेयर्स मिलेंगे, अगर आपने रिटेल लगाया तो आपको मिनिमम मैक्सिमम हंड्रेड शेयर्स ही मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखना है। भले आपने तेरह लॉट के लिए लगाया कोई मैटर नहीं करता, आपको मिलेगा सिर्फ एक लॉट। या आपको मैंने पहले भी बता दिया था कि अगर रिटेल में आप कितने भी लॉट्स लगाए तो मिनिमम और मैक्सिमम एक ही लॉट मिलता है अगर ओवर सब्सक्रिप्शन हमको देखने को मिलता है, राइट। बाकी दोस्तों इशू का साइज ठीक ठाक था, 430 करोड़ का। अच्छी बात ये थी कि तीन सौ उनतीस करोड़ का जो था वो फ्रेश इशू था, बड़ा जो पोर्शन था वो फ्रेश इशू था और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल था और बीएसई एनएसई दोनों पर आपको इसकी लिस्टिंग होती हुई नजर आएगी। अब बात करते हैं दोस्तों आज के सब्सक्रिप्शन के बारे में। सो, सबसे पहले दोस्तों हम शुरुआत के दो दिनों के सब्सक्रिप्शन के बारे में बात करते हैं। जो क्यूआईबी कैटेगरी थी उसने दो दिनों में इस इशू को 5.13 टाइम्स भरा था। जो नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स या फिर एचएनआई कैटेगरी थी उसने 56.73 टाइम्स भरा था। जो रिटेल कैटेगरी थी उसने 68.35 टाइम्स भरा था और कुल मिला के 30 गुना ये इशू सब्सक्राइब हो गया था मात्र दो दिनों के अंदर। मात्र दो दिनों में ये जो इशू है वो 30 टाइम सब्सक्राइब हो गया। तो ये दिखा रहा था कि बहुत बड़े सब्सक्रिप्शन आपको आता हुआ देखने को मिलेगा क्योंकि हर एक कैटेगरी की तरफ से जो रिस्पॉन्स आ रहा था वो अपने आप में काफ़ी दमदार था। अभी हमको आखिरी दिन देखना था, मैंने आपको कल भी कहा था कि क्यूआईबी पोर्शन कितना सब्सक्राइब होता है। तो जो डेटा निकल कर आया है वो आप देखिए। जो क्यूआईबी कैटेगरी है यहाँ पर वो हुई है दोस्तों 124 गुना सब्सक्राइब। जी हाँ, 124.82 टाइम सब्सक्राइब हुई है, 5 गुना सब्सक्राइब हुई थी दो दिनों में और आखिरी दिन कितना हो गई, सीधे 124 गुना। कुल मिला के दोस्तों क्यूआईबी कैटेगरी को कितने शेयर ऑफर किए गए थे, वो थे one crore one lakh nineteen thousand seven hundred shares. कितने? One crore one lakh nineteen thousand seven hundred shares. और कितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई है? 126 करोड़। जी हाँ, 126 करोड़ 31 लाख 50,400 शेयर्स के लिए बिड आई है एप्लीकेशन, मतलब इतने शेयर्स के लिए यहाँ पर बिड आपको आती हुई देखने को मिली है। कुल मिला के क्यूआईबी कैटेगरी ने इस इशू में 17,936 करोड़ रुपए लगाए। जी हाँ, 18,000 करोड़ रुपए जो है वो आपको किस, किसकी तरफ से आते हुए देखने को मिले, फ्रॉम द क्यूआईबी कैटेगरी. इसके बाद जो कैटेगरी आती है वो है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की, और ये कहाँ पीछे रहने वाले हैं, 160 गुना सब्सक्राइब किया है। देखिए इस बार जो डेटा है वो ये बताता है कि ज़्यादा पैसा किसकी तरफ से आया है वो ज़रूर क्यूआईबीज है, but in terms of numbers 160 Guna subscribe हुआ है नॉन इंस्टीट्यूशनल पोर्शन।
मतलब ज़्यादा अगर ऐसे टाइम्स देखा जाए तो एच एन आई कैटेगरी ज़्यादा थी, बट ये ज़रूर है कि दोस्तों इसमें क्यू आई बी कैटेगरी सबसे बड़ी कैटेगरी थी, इसलिए दोस्तों इस प्रकार का जो पैसा है वो आपको आता हुआ देखने को मिला। उसके बावजूद भी वो 125 गुना पर रुक गया क्योंकि रिटेल का 10% का पोर्शन रखा गया था। बट ठीक है, H N I category one fifty nine point two two time subscribe होती है, ten thousand two hundred forty five crore receive हुए from the H N I category. इसमें अगर बात करता हूँ big H N I category की तो करीबन one sixty three point nine five time subscribe हुई है। जी हाँ, करीबन thirty lakh twenty one thousand and hundred shares offer किए गए थे and forty nine crore fifty three lakh forty four thousand one hundred shares के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई। ऑलमोस्ट मतलब इतने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई, almost seven zero three three crore big H N I की तरफ से आया। Small H N I category one forty nine point seven four time subscribe हो जाती है। कुल मिला के पंद्रह लाख दस हज़ार शेयर ऑफर किए गए थे, लेकिन बाईस करोड़ इकसठ लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ गई और कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर three thousand two hundred eleven crore जो है वो डाला गया है from the small H N I. तो इस तरीके का सब्सक्रिप्शन है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन ये होगा कि इसमें अलॉटमेंट कैसे मिलने वाला है। तो देखिए सिंपल सी बात है, big H N I category के अंदर तो क्योंकि 163 टाइम सब्सक्राइब हुआ है ये इशू, तो इसको हम मोटा मोटी 164 मान लेते हैं। देन 164 को दोस्तों आपको डिवाइड किससे कर देना है, डिवाइड कर देना है इस बाय 5, यानी जो ओवरऑल सब्सक्रिप्शन बैठता है वो कितना बैठता है, वो सब्सक्रिप्शन बैठता है अराउंड thirty two point eight something, right. तो 32.8 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा। 5 डिवाइड क्यों किया, रीजन सिंपल है दोस्तों, जो एच एन आई कैटेगरी होती है वहाँ पर आपने जो बिड लगाई है उसको डिवाइड बाय आपको 5 कर देना रहता है। तो उस हिसाब से 163 को हम जैसे 5 से डिवाइड करते हैं तो ऑलमोस्ट 33 राउंड ऑफ कर लेते हैं। तो 33 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगेगा बिग एच एन आई कैटेगरी में, इस तरीके का पॉसिबिलिटी होने वाला है। स्मॉल एच एन आई में सिंपल सी बात है, जितना सब्सक्राइब हुआ है उसमें से एक को अलॉटमेंट मिलेगा। तो one forty nine point seven four time अगर सब्सक्राइब हुआ है तो one forty nine point seven four में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलता हुआ नजर आएगा। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है सबसे इंपॉर्टेंट जो है रिटेल की, और रिटेल 123.36 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब किया। कुल मिला के thirty lakh twenty one thousand share offer किए गए थे and thirty seven crore twenty six lakh sixty eight thousand six hundred shares के लिए जो एप्लीकेशन है वो रिसीव होती हुई नजर आई। कुल मिलाकर five thousand two hundred ninety one crore जो है वो लगाए हैं किसने यहाँ पर, अ, रिटेल कैटेगरी के अंदर। इस तरीके का पैसा रिटेल में भी हमको आता हुआ नजर आया। अब रिटेल में अलॉटमेंट क्या होने वाला है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है रिटेल में आपको समझना कि कुल मिला के thirty lakh twenty one thousand share offer किए गए थे और thirty seven crore twenty six lakh sixty eight thousand six hundred shares के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई। बट इसमें बहुत बार क्या होता है, जैसे आपको मैंने शुरुआत में कहा था कि काफ़ी लोग होंगे जिसने 10 लॉट लगा दिए होंगे, 11 लॉट लगा दिए होंगे, 12 लॉट लगा दिए होंगे। अब आए तो रिटेल में ही है, लेकिन आपके नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, 12 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 1200 हो गए। अब आपको 1200 शेयर्स तो मिलेंगे नहीं, आपको शेयर कितने मिलेंगे, 100 शेयर ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ओवर सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है, जो बाकी का 1100 शेयर का पैसा है वो कहाँ जाएगा, वो वापस आ जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। तो इसीलिए लेकिन तो उसके कारण होगा क्या कि नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ गए। तो इसीलिए दोस्तों इसको हमको एप्लीकेशन वाइज देखना पड़ता है। एप्लीकेशन वाइज कितना एप्लीकेशन आया है कुल मिलाकर three five three five, five three three, ठीक है, इतना एप्लीकेशन आया है। तो इसको करना क्या है आपको, देखिए ये जो एप्लीकेशन दे रखी है three five three five five three three, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए 100 से, कितने, क्योंकि 100 शेयर्स है आपके पास, राइट। अब इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आपको डिवाइड कर देना है thirty lakh twenty one thousand one hundred share से। तो कुल मिला के दोस्तों ये मैंने निकाल दिया है, इसका आता है around one hundred and seventeen times, right. तो one twenty three point three six तो दिख रहा है आपको सब्सक्रिप्शन, बट ओवरऑल जो एप्लीकेशन वाइज सब्सक्रिप्शन है वो 117 गुना है।
तो आपको हर 117 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा, राइट। 123 में से नहीं मिलेगा, 117 में से मिलेगा। अब इसके अंदर भी देखिए बहुत बार देखिए, और कम होते हैं बिकॉज काफ़ी लोग होते हैं जो अपना मैंडेट एक्सेप्ट नहीं करते, जो अगर नेट यूपीआई से लगा रहे हैं, राइट। तो वो सब अलग सी बात है, बट वो हमारे पास डेटा नहीं रहता है। तो ओवरऑल आप मोटा मोटी मान लीजिए कि हर 117 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो मिलता हुआ नजर आएगा इस आईपीओ के अंदर, रिटेल के अंदर। टोटल मिलाकर जो इशू है दोस्तों वो 133.39 टाइम सब्सक्राइब हुआ है, राइट, 133.39 सब्सक्राइब हुआ है। कुल मिलाकर इस कंपनी को three thirty three thousand four hundred seventy four crore rupees receive हुए हैं। आप देख सकते हैं इस प्रकार का मैसिव सब्सक्रिप्शन है, इस तरीके का पैसा जो है वो निकल कर आया। सिंपल सी बात है, देखिए आईपीओ के अंदर दमखम होना चाहिए, पैसा आ जाता है और एग्जैक्टली वो हमको इस आईपीओ में देखने को मिल रहा है। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, अलॉटमेंट तो आपको पता है कि कितने में से कितने को मिलने वाला है, लेकिन अलॉटमेंट की डेट कौन सी है तो वो टुमारो यानी फर्स्ट ऑफ मार्च यानी कल की डेट ही है, जब आपको पता चल जाएगा कि आप वो खुश नसीब है या फिर नहीं। तो कल पता चल जाएगा। मैं कल अलॉटमेंट पे एक सेपरेट सा वीडियो लेकर आ जाऊंगा जिसमें हम बात करेंगे अलॉटमेंट चेक कैसे करना है, राइट। जिनको नहीं पता, जिन्होंने फर्स्ट टाइम लगा, उन सबके लिए अलग से वो डिटेल वीडियो आ जाएगा जिसमें हम बात करेंगे how to check the allotment. अब बात करते हैं दोस्तों इसकी लिस्टिंग कब होगी। सो देखिए अलॉटमेंट पता है आपको कल आने वाला है, बट इसके बाद दोस्तों इसकी लिस्टिंग जो है वो 5 तारीख को आपको होती हुई नजर आएगी। तो फिफ्थ ऑफ मार्च ट्यूसडे को इसकी लिस्टिंग है। अगर आपको अलॉटमेंट आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता है तो फोर्थ ऑफ मार्च यानी मंडे तक आपके पैसे भी रिफंड आ जाएंगे, बिकॉज सैटरडे संडे है तो तब वैसे तो पैसे आ जाएंगे, उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है, बट कल अलॉटमेंट आ जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है अब लगाने के बाद अलॉटमेंट का वेट करना। अगर बात करता हूँ करंट ग्रे मार्केट की, तो जो करंट gmp है वो करीबन 109 गुना है, सॉरी 109% है, राइट। तो अगर आपको वो आईपीओ आ जाता है या आईपीओ लग जाता है तो आपको 109% तक का रिटर्न मिल सकता है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। तो इस तरीके का देखिए दमदार ग्रे मार्केट है। भली तो ग्रे मार्केट में ये बात सही है कि गिरावट देखने को मिली, 126% पहुंच गई थी, अब वहाँ से 109% आ गई है। रीज़न ज़रूर है कि दोस्तों थोड़ा बहुत बाजार में आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिले, बट मोटा मोटी आपको ये कह सकता हूँ हो सकता है कि आपको ये 126% से ज़्यादा रिटर्न कमा के दे, अगर लिस्टिंग की बात कर रहा हूँ मैं। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरीके का पैसा आया है वो ही अपने आप में देखिए लिस्टिंग को बढ़िया कर देगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। बाकी आप लोग बताइए comment सेक्शन में कि आपने कितनी एप्लीकेशन लगाई, कितना एप्लीकेशन आपने अप्लाई किया है इस इशू के अंदर। अगर आपको वीडियो लग-, अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you friends for watching this video.